हेलो नमस्कार student, welcome to innovation study channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 14.2 का पहला, दूसरा और तीसरा क्वेश्चन इस क्लास में कंप्लीट करेंगे। तो आपने पहले वाली क्लासें देख ली होगी, अगर नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके प्रत्येक क्लास को आप देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पहला क्वेश्चन इस प्रकार से है कि निम्नलिखित सारणी किसी अस्पताल में, हॉस्पिटल में एक विशेष वर्ष की में भर्ती हुए रोगियों की आयु को दर्शाता है। उपरोक्त आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात कीजिए, दोनों केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों की तुलना कीजिए और उसकी व्याख्या कीजिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात करने हैं। जबकि माध्य मैंने 14.1 में करवा दिया है, तो इस कंडीशन में मैं माध्य आपको नहीं करवाऊंगा, माध्य आप खुद ही निकालेंगे। मैं यहाँ पे आपको ओनली फॉर बहुलक बहुलक ही बताऊंगा और आप दोनों की कंपैरिजन कर लेंगे, ठीक है। माध्य के 9 क्वेश्चन करवा दिए हैं, एग्जाम्पल भी होंगे। अब आपको बहुलक करवाऊंगा और इसके बाद में जो एक्सरसाइज आएगी उसमें मैं आपको माध्यक या माध्यिका करवाऊंगा। क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा, आयु वर्ष में दे रखा है, रोगियों की संख्या। अब आपको फॉर्मूला आना चाहिए, फॉर्मूले में जो जो वैल्यू होती है वो आपको वैल्यूज यहां से निकालनी है। तो सबसे पहले मैं इसमें फॉर्मूला लिख देता हूं। फॉर्मूला होता है बहुलक, बहुलक को कैपिटल जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, एल प्लस में एफ वन माइनस में एफ जीरो अपॉन में टू एफ वन माइनस में टू एफ वन माइनस में एफ जीरो माइनस में एफ टू और मल्टीप्लाई में क्या होता है, एच होता है। अब देखो एफ वन क्या होती है, सबसे अधिकतम बारंबारता। यहां पे सबसे अधिकतम क्या है, 23 है, तो एफ वन। एफ जीरो होता है इससे पहले वाली बारंबारता, इंट्रोडक्शन में भी मैंने बताया था एफ जीरो। और एफ टू होता है इसके बाद वाली बारंबारता एफ टू, ठीक है। एच का मान, एल का मान क्या होता है, एफ वन के सामने जो वर्ग अंतराल होता है इसकी जो न्यूनतम सीमा होती है वही एल का मान होता है। तो लिखेंगे यहां एल बराबर क्या आ जाएगा 35, एफ वन बराबर क्या आ जाएगा 23, एफ टू बराबर क्या आ जाएगा 14, एफ जीरो बराबर क्या आ जाएगा 21, और एच का मान होता है जो वर्ग अंतराल होता है उसकी माप होती है 35 से 45 कितना हो गया 10 हो गया। अब ये आंकड़ा इसमें रखेंगे और आप जेड का मान है निकाल लेंगे। तो जेड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एल का मान कितना है 35, प्लस में एफ वन का मान कितना है तेईस, माइनस में एफ ज़ीरो का मान कितना है इक्कीस, भाग में तेईस दूनी कितना हो जाएगा छियालीस, माइनस में एफ ज़ीरो का मान कितना है इक्कीस, माइनस में एफ टू का मान कितना है चौदह, गुणा में ये कितना है दस। तो ये रिजल्ट होगा पैंतीस प्लस तेईस माइनस में इक्कीस दो अपॉन में छियालीस माइनस में, ये आपको करना है छियालीस माइनस में चौदह और इक्कीस कितने हो जाएंगे, चार और एक पाँच हो जाएंगे और तीन एक चार हो जाएंगे, नहीं दो और एक तीन पैंतीस हो जाएंगे, सॉरी पैंतीस और इंटू में कितना है दस है। तो ये रिजल्ट होगा z is equal to पैंतीस प्लस में दस दूनी बीस अपॉन में छियालीस माइनस में पैंतीस करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। तो ये रिजल्ट होगा पैंतीस प्लस में ग्यारह एकम ग्यारह बच गए नौ नब्बे, ग्यारह आठ अट्ठासी, तो ये आ जाएगा आपके पास में छत्तीस दशमलव आठ, छत्तीस दशमलव आठ आपके पास में इसका राइट आंसर हो जाएगा। आंसर मैच कर लेते हैं इसमें छत्तीस दशमलव आठ माध्य, सॉरी इसका बहुलक आ जाएगा। माध्य आपको निकालना है, आप निकालेंगे माध्य, जो भी आपको मेथड अच्छा लगे उससे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुलक करवाया जाएगा। Is that clear? समझ में आया कि इसका बहुलक क्या आएगा, छत्तीस दशमलव आठ आएगा। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित आंकड़े 225 बिजली उपकरणों के प्रेक्षित जीवन काल घंटों में की सूचना देते हैं। उपकरणों का बहुलक जीवन काल ज्ञात कीजिए। बहुलक ज्ञात करना है, ठीक है। सबसे अधिकतम बारंबारता देखेंगे तो यहाँ पे रहेगा दूसरा क्वेश्चन, फॉर्मूला यही रहेगा, बस यही काम रहेगा, प्रत्येक में वैल्यू चेंज है, कुछ भी नहीं है। जेड बराबर लिखेंगे एल प्लस ब्रैकेट में एफ वन माइनस में F zero divide by two F one minus में एफ ज़ीरो माइनस में एफ टू इंटू में क्या है, एच है। तो सबसे अधिकतम बारंबारता क्या है, एफ वन है, इससे पहले वाली बारंबारता एफ ज़ीरो है, इसके बाद वाली बारंबारता एफ टू है, और इसके सामने जो वर्ग अंतराल है उसकी निम्न सीमा एल का मान है। तो यहाँ एल का वैल्यूज कितना आएगा, या इस प्रकार से लिख दो, यहाँ एल बराबर साठ है, एच का मान देख लो बीस है, साठ से अस्सी बीस हो गया। एफ वन का मान देखो कितना है, इकसठ है। एफ जीरो का मान कितना है, बावन, और एफ टू का वैल्यूज कितना है, अड़तीस। ये सारी वैल्यूज अपन फॉर्मूले में यूज करेंगे तो z is equal to साठ प्लस एफ वन का मान इकसठ माइनस में बावन अपॉन में इकसठ दूनी टू एफ वन है तो इकसठ का मल्टीप्लाई टू के साथ में एक सौ बीस और दो एक सौ बाईस हो जाएगा क्या, सही है। एक सौ बाईस माइनस में एफ ज़ीरो का मान बावन माइनस में एफ टू का मान अड़तीस इंटू में एच का मान है बीस। तो ये वैल्यू कितनी आएगी, ये वैल्यू आएगी साठ प्लस में इकसठ माइनस में बावन, आठ एक नौ हो जाएंगे, तो यहाँ पे आएगा नौ अपॉन में बावन और ये हो जाएगा साठ, साठ तीस नब्बे, तो एक सौ बाईस में से नब्बे को घटाएंगे, एक सौ बाईस में से नब्बे को घटाएंगे तो दो, बारह में आप निकाल दें नौ तो तीन, बत्तीस आ जाएगा। यहाँ से बत्तीस गुणा में ये है बीस, काटेंगे चार से कट जाएगा, चार से काटेंगे चार पंजे बीस और चार आठ बत्तीस, और ये हो जाएगा नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस डिवाइड बाई आठ हो जाएगा। तो जेड का मान क्या होगा, साठ प्लस में नौ पंजे पैंतालीस बटे आठ, तो ये वैल्यू होगा साठ प्लस में पैंतालीस में आठ का भाग दें तो आठ पंजे चालीस, बच गया पाँच पचास, आठ छिक्के अड़तालीस, तो ये कितना होगा साठ और पाँच पैंसठ, पैंसठ दशमलव छः आ जाएगा, पैंसठ दशमलव छः। आगे अगर दशमलव में और करना चाहते हैं तो दो पाँच कर देना, दो पाँच आ जाएगा। ये आपसे हॉवर पूछा है, घंटे पूछा है क्या, पैंसठ दशमलव छः दो पाँच घंटे आ जाएगा। देख पा रहे हैं जीवन काल कितने घंटों में दे रखा है, तो कोई बात नहीं, घंटों में निकाल देंगे। इसके बाद में नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन। तीसरे क्वेश्चन में दे रखा है आपको कि निम्नलिखित आंकड़े किसी गांव के दो सौ परिवारों के कुल मासिक घरेलू व्यय के बंटन को दर्शाते हैं। इन परिवारों का बहुलक मासिक व्यय ज्ञात कीजिए, साथ ही माध्य मासिक व्यय भी ज्ञात कीजिए। तो माध्य आप निकालेंगे, आपको बहुलक करवाऊंगा मैं यहाँ पे, ठीक है। माध्य आप निकालेंगे, पग विचलन मेथड से निकाल देना, इजी रहेगा, अन्यथा बाकी किसी मेथड से करोगे तो फिर थोड़ा सा कैलकुलेशन बड़ा हो जाएगा। यहाँ पे वैसे भी वैल्यू बड़ी है। तो चलिएगा अपन इस पे निकालेंगे माध्य बहुलक, सॉरी। तो जेड के लिए फॉर्मूला होता है Z is equal to L plus एफ वन माइनस में एफ ज़ीरो अपॉन में टू एफ वन माइनस में एफ ज़ीरो माइनस में एफ टू और इन टू में क्या है, एच है। तो यहाँ पे सबसे अधिकतम बारंबारता देखो भी प्यारे विद्यार्थियों, चौबीस चालीस तैंतीस अट्ठाईस तीस बयान ना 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 ये है एफ वन का मान, ये एफ ज़ीरो का मान और ये हो जाएगा एफ टू का मान। इसके सामने जो वर्ग अंतराल है उसकी निम्न सीमा एल का मान होगी। तो लिखेंगे यहाँ एल इज इक्वल टू कितना है पंद्रह सौ और F one is equal to कितना है चालीस, F two is equal to कितना है तैंतीस, F zero is equal to कितना है चौबीस और एच का मान कितना है पाँच सौ, पूरा पाँच सौ है देख लो, वैल्यू रख दो। जेड इज इक्वल टू क्या होगा पंद्रह सौ, पंद्रह सौ प्लस में एफ वन का मान चालीस माइनस में एफ ज़ीरो का मान चौबीस डिवाइड बाई चालीस दूनी अस्सी माइनस में एफ ज़ीरो का मान चौबीस माइनस में एफ टू का मान तैंतीस और मल्टीप्लाई में कितना है पाँच सौ है। तो ये बनेगा जेड इज इक्वल टू पंद्रह सौ प्लस में चालीस माइनस में चौबीस सोलह और ये हो जाएंगे आपके पास में अस्सी, अस्सी माइनस में सत्तावन, अस्सी माइनस में सत्तावन इंटू पाँच सौ है तो ये बनेगा पंद्रह सौ प्लस में सोलह मल्टीप्लाई पाँच सौ डिवाइड बाई अस्सी माइनस में सत्तावन करेंगे, अस्सी में से साठ घटा दें तो बीस बचता है और बीस और तीन तेईस हो जाएंगे, तो यहाँ से आंकड़ा आएगा तेईस। तो जेड इज इक्वल टू होगा पंद्रह सौ, कितना हो जाएगा पंद्रह सौ प्लस में सोलह पाँच अस्सी, ये हो जाएगा आठ हज़ार। आठ हज़ार में आपको डिवाइड करना है तो आप आठ हज़ार में तेईस का भाग देंगे तो तीन सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन आएगा। तो जेड का वैल्यू कितना होगा अट्ठारह सौ सैंतालीस, अठारह सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन, ये आपके पास में इसका आंकड़ा आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। Is that clear? तो इस प्रकार से आज की क्लास में एक्सरसाइज 14.2 का पहला, दूसरा और तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट किया है। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर सभी स्टूडेंट करेंगे। आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।